हेलो दोस्तों, मैं रामदेव आप सभी का स्वागत करता हूं Knowledge गुरु जी पर। जैसा कि आप सभी थंबनेल देख रहे हो, Hssc Art and Craft Teacher भर्ती से रिलेटेड वीडियो भाई हाई कोर्ट का ऑर्डर है वो जारी हो गया है, नियुक्ति पर कोई रोक नहीं, सभी Doubt दूर, बड़ी अपडेट। तो नियुक्ति आपकी कब होगी, तो इसको लेकर चर्चा करने वाले हैं। और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो भी केस है वो भी अपडेट इसमें आपको मैं बता देता हूँ क्या क्या होगी, ठीक है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि इस चैनल से कोई भी नई वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए। तो ये जो केस है भाई आपका सी डब्ल्यू पी है पच्चीस एक सौ चौबीस दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। तो इसकी डेट वही है 21 मार्च, स्टेटस अभी पेंडिंग है। तो इसका जो ऑर्डर है भाई, इस ऑर्डर को लेकर काफ़ी आपके Doubt है, वो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। जो आपका 24 फरवरी का जो सुनवाई हुई थी उसका ऑर्डर है अभी इससे आपका आ गया है ऑर्डर का लिंक, और मैंने ऑर्डर है वो भाई आपका डाउनलोड कर लिया है। तो डायरेक्ट मैं आपको उस ऑर्डर में लेके चलता हूँ, क्या कुछ अपडेट आपके लिए रहेगी वो आप इस वीडियो को देखते रहें। तो ये है भाई आपका ऑर्डर, ठीक है, सी डब्ल्यू पी पच्चीस एक सौ चौबीस ऑफ दो हज़ार इक्कीस, संजय कुमार एंड अदर्स। तो इसमें प्रेजेंट कर रहे हैं भाई आपके मिस्टर रविंद्र मलिक, एडवोकेट है पिटिशनर के। और इसमें जो मेन जो अपडेट है वो मैं आपको बता देता हूँ। जो एफिडेविट की बात है, इसमें एफिडेविट डेट उन्नीस एक दो हज़ार बाईस, Shri Rajiv Dudeja, secretary legal, Haryana staff selection commission Panchkula, on behalf of respondent number तीन स्टैंड्स फाइल, ठीक है। तो ये जो एफिडेविट है वो उन्नीस एक दो हज़ार बाईस को फाइल किया गया था और अभी जो आगे आपकी सुनवाई है वो होगी भाई 21 मार्च को, ठीक है। तो इसमें जो आपका Doubt है वो मैं आपको इसमें बताता हूँ किस बात को लेकर आपके बीच Doubt रहेगा। It is clarified that interim order date दस बारह दो हज़ार इक्कीस is not an impediment O to offer appointment to the eligible selected candidate who are unaffected by the decision date चौबीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस on the Honourable Supreme Court in Devendra Bhaskar and others versus State of Haryana. आप देख सकते हैं। और इसमें क्या बात कही गई है भाई, जो आपका इसका इंटरिम ऑर्डर इसी केस का जो 10 तारीख को आया था, 10 दिसंबर को, उसमें जो बात थी उसमें कहा गया था भाई इनको रोक लगाई जाए। तो इसमें इन्होंने कहा है भाई इससे से कोई भी अफेक्ट नहीं होगा, जो सिलेक्टेड कैंडिडेट है उनको भाई Joining करवा सकते हैं, तो कोई भी रोक उन पर नहीं है। और इन्होंने कहा भी जो सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आया था जो आप सभी को पता है के यू के को लेकर जो मुद्दा चल रहा था समकक्षता का, उसको लेकर जो ऑर्डर आया था आपका चौबीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, तो उनको तो एक बार Joining न दे, और जो भाई इससे अलग है, जो इससे अफेक्ट नहीं होते, उनको भी आप Joining करवा सकते हैं। इसको लेकर भाई सुबह मैंने वीडियो भी डाली थी और ये जो कटिंग थी वो थी भाई न्यूज़पेपर की, ठीक है। तो अब है वो आपका भाई कोर्ट का ऑर्डर है, इसमें जो बात थी वही न्यूज़पेपर में आपकी बात आई थी भाई, जो आईटीआई के सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनको भाई आप Joining दे सकते हैं, और जो के यू के के स्टूडेंट हैं उनका तब तक फैसला नहीं आता तब तक भाई आप उनकी Joining को होल्ड रख सकते हैं, ठीक है। तो इसी बात को लेकर आपको जो Doubt थे भाई Joining हमारी होगी या नहीं होगी, ठीक है। अब देखते हैं भाई HSSC क्या अगला स्टेप लेती है। के यू के वालों को छोड़कर जो आईटीआई के सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनको Joining मिलती है या उनको भी क्या है, जब तक के यू के वाले का जो मुद्दा सोल्व नहीं हो जाता तब तक भाई आपकी जो Joining है उसको होल्ड पर रखा जाता है, ठीक है। तो ये आपका भाई देख सकते हैं चौबीस तारीख का जो ऑर्डर है वो अभी साइट पर आया था। तो इसमें डिसीजन आप सभी को पता चल गया है, क्योंकि जो मुद्दा है भाई इसमें जो आईटीआई वाले उन्होंने केस कर रखा था वो आप सभी को पता है, उसकी भी सुनवाई आपकी इक्कीस मार्च को होनी है, क्योंकि उन्होंने कहा भी हमें Joining दे दी जाए। तो अब क्या आपका उसका जो चौबीस तारीख वाला जो ऑर्डर है वो शायद भाई कोर्ट का जो ओपन करते हैं वहाँ पर उसका ऑर्डर का लिंक नहीं आया है, और जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर रिव्यू पिटीशन लगाई हुई है उनकी भी अभी तक भाई कोई डेट नहीं मिली है। तो अब देखते हैं आगे की क्या अपडेट रणनीति HSSC करता है भाई, यानी आईटीआई वाले जो इससे अफेक्ट नहीं होते उनको Joining देते हैं या भाई दोनों को इकट्ठी Joining देंगे, इस बारे में भाई आप कुछ नहीं कर सकते। जैसे कि HSSC अपना नोटिस डालती है तो जैसे ही अपडेट आएगी वो भाई आप सभी के साथ शेयर कर देंगे भाई, ठीक है। तो अगर ज़्यादा अपडेट देखना आप पसंद करेंगे तो मैं आपको भाई ये जो इस केस से रिलेटेड दो तीन ऑर्डर इसमें आए हुए हैं तो वो भाई हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मैं डाल देता हूँ, वहाँ पर आप तीनों ऑर्डर को क्या क्रॉस आप चेक कर सकते हैं कि क्या कुछ अपडेट तीनों ऑर्डरों में है, ठीक है। तो इस ऑर्डर में यही है भी जो दस दिसंबर का जो ऑर्डर आया था उससे कोई अफेक्ट नहीं होगा। जो भाई Joining अगर उन एलिजिबल कैंडिडेट है तो उनको Joining दे सकते हैं, क्योंकि उनका जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उन कैंडिडेट को आप Joining नहीं दे सकते, और जो आईटीआई से है उनको Joining आप दे सकते हैं, ठीक है। तो ये है भाई ऑर्डर आपका, तो इसमें आपका जो बिल्कुल ऑफिशियल प्रूफ आपका है ये, ठीक है, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट के मन में ये रहता है ये तो न्यूज़पेपर की कटिंग है। तो अब आपके बीच जो ऑर्डर है वो आ गया है सी डब्ल्यू पी पच्चीस एक सौ चौबीस। इसके जो तीन चार जो भी ऑर्डर है वो भाई मैं अभी डाउनलोड करके अपना जो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है आपको चैनल का वो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं और तीनों ऑर्डर अपना चेक कर सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में यही अपडेट आप सभी के साथ शेयर करनी थी। अपडेट आपको कैसी लगी भाई, और जो भी अगर आप अपनी राय कुछ देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। धन्यवाद।